Welcome to our YouTube channel Dagar Education. आज हम बात करेंगे child development and pedagogy में growth and development की। तो सबसे पहले बात करते हैं development, विकास से हम क्या समझते हैं। देखो, विकास एक ऐसी प्रक्रिया है जो जीवन भर चलती रहती है। जैसे ही बच्चा अपनी माँ के गर्भ में आता है, वहीं से बच्चे का विकास शुरू हो जाता है और उसकी मृत्यु तक वो विकास चलता ही रहता है। विकास में गुणात्मक परिवर्तन और परिणात्मक परिवर्तन दोनों ही शामिल होते हैं, यानी क्वालिटी में चेंजेस आना, पहले से अच्छे रिजल्ट मिलना। यानी development में हम मोस्टली वही चीज़ देखते हैं जहां हमें पॉजिटिव चेंज देखने को मिलता है, उसी को ही हम विकास बोलते हैं। और विकास कभी भी रुकता नहीं है, वो जीवन भर चलता ही रहता है। यानी इसका कोई एंड पॉइंट नहीं है कि ये कहीं जाकर समाप्त हो जाए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। विकास हरदम चलता ही रहता है। हाँ, समय के साथ वो कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन वो कभी भी रुकता नहीं है, एक जगह पर स्टॉप नहीं होता। जो development होता है वो प्रोग्रेसिव होता है, चलता ही रहता है, ऑर्डरली चलता है, सीक्वेंसली चलता है। और development को हम कभी भी काउंट नहीं कर सकते, यानी वो काउंटेबल नहीं है। हम इसे यूनिट में या नंबर्स में नहीं लिख सकते। हाँ, लेकिन हम इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक बच्चा दो साल का हुआ, तीन का हुआ, चार का हुआ, पाँच का, धीरे धीरे ऐसे बच्चा चौदह पंद्रह साल का होता है। तो बच्चा पहले बोलना सीखता है, चलना सीखता है, अपनी बात दूसरों तक पहुंचाना सीखता है, यानी वो हर चीज़ को धीरे धीरे सीखता है। लेकिन हम उसको ये नहीं बोल सकते कि तुमने इतना सीख लिया है। हाँ, हम उसको ऑब्जर्व कर सकते हैं कि कल इसने ऐसा बोला था, आज ये ऐसा बोल रहा है, कल ये, हम उसको प्रिडिक्ट भी कर सकते हैं कि ये कल शायद ये भी बोल ले, यानी कहने का मतलब है, लेकिन हम उसको काउंट नहीं कर सकते, हम उसको प्रिडिक्ट भी कर सकते हैं, श्योर भी कर सकते हैं, सर्टेन भी कर सकते हैं, लेकिन हम उसको नोट नहीं कर सकते, मेज़र नहीं कर सकते। बच्चे के अंदर जो भी पॉजिटिव चेंज देखने को मिलते हैं वही development होता है। आगे बात करते हैं growth, वृद्धि से हम क्या समझते हैं। देखो, वृद्धि एक टाइम के बाद जाके रुक जाती है और वृद्धि को हम आसानी से मेज़र कर सकते हैं, उसको नोट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, बच्चे की हाइट है, वेट है, पहले से बच्चे की हाइट बढ़ी है, पहले से बच्चे का वेट कम ज़्यादा हुआ है, उसे हम आसानी से मेज़र कर सकते हैं। और ये बात आप ध्यान रखना, वृद्धि सकारात्मक और नकारात्मक दोनों तरीके की हो सकती है, लेकिन development कभी भी नकारात्मक नहीं होता, वो हरदम सकारात्मक ही होता है। पॉजिटिव चेंज होती हैं तभी हम उसे development बोलते हैं, लेकिन growth के अंदर पॉजिटिव चेंज और नेगेटिव चेंज दोनों ही हो सकते हैं, फिर भी हम उसे growth बोलते हैं। और जो growth होती है वो रिलेटेड होती है हेरिडिटी से, वंशानुगत होती हैं। फॉर एग्जाम्पल, बच्चे की हाइट है, वेट है, वो कहीं ना कहीं उनके माता-पिता के ऊपर भी निर्भर करता है। वृद्धि में परिपक्वता और मात्रा शामिल होती है, यानी मात्रा पहले से बड़ी या कम हुई। परिपक्व का मतलब होता है कि परिपूर्ण होना किसी चीज़ में, एक टाइम पर जाकर वो रुक जाती है कि हाँ, ये इसका यही एंड पॉइंट है। आगे बात करते हैं growth and development में मेन डिफरेंस क्या है, वृद्धि और विकास में मुख्य अंतर क्या है। वृद्धि मात्रात्मक या परिणात्मक परिवर्तन को दर्शाती है, लेकिन विकास परिणात्मकता के साथ साथ गुणात्मक परिवर्तन को भी दिखाता है।
वृद्धि सामान्य शारीरिक परिवर्तन से संबंधित होती है, यानी बच्चे के अंदर जो भी फिजिकल चेंजेस देखने को मिलते हैं वही growth है, जबकि विकास में यह आशय शरीर के विभिन्न शारीरिक, मानसिक तथा व्यवहारिक संगठन है। बच्चे का बिहेवियर चेंज होता है, बच्चा धीरे धीरे मेंटली स्ट्रोंग बनता चला जाता है, बच्चा पहले से फुर्तीला होता चला जाता है, चीज़ों को सीखने लगता है, प्रॉब्लम सॉल्व करने लगता है, वो बच्चे का development है। बच्चे की हाइट बढ़ना, वेट बढ़ना, वो बच्चे की growth है। वृद्धि मापन सही से किया जा सकता है, लेकिन विकास को हम कभी भी माप नहीं सकते, उसको मापना बहुत कठिन है। लेकिन हम development को ऑब्जर्व कर सकते हैं, आकलन कर सकते हैं, लेकिन हम उसको कभी भी मेज़र नहीं कर सकते। वृद्धि में संचारात्मक परिवर्तन शामिल है और ये एक समय के बाद रुक जाती है, लेकिन विकास कभी भी नहीं रुकता, ये प्रोसेस में रहता है, यानी ये पूरा जीवन भर चलता ही रहता है, ना ही हम इसको मेज़र कर सकते। ये कम ज़्यादा हो सकता है लेकिन ये कभी भी रुकेगा नहीं, विकास हमेशा चलता रहता है। तो यहाँ पर हमारी वीडियो ख़त्म होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो LIKE करें, SHARE करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.